दोस्तों, cricket का शहंशाह, टी ट्वेंटी का उस्ताद और मिस्टर 360 डिग्री यानी कि AB de Villiers, royal challenger का बेंगलोर का मैच जो होता है डिविलियर्स के कारण खूब देखा जाता है। डिविलियर्स ने आज अपने फैंस को निराश भी नहीं किया। सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाजों के खिलाफ डिविलियर्स के छक्के जम कर निकले। जी हां दोस्तों, डिविलियर्स ने मात्र उनतीस बॉलों पे 50 रन भी पूरे किए। धीमी शुरुआत के बाद डिविलियर्स ने अंतिम ओवरों में अपना गियर चेंज किया और दोस्तों लगातार छक्कों के साथ उन्होंने शानदार पारियां खेली और बेंगलोर को एक अच्छे स्कोर तक पहुंचाया। दोस्तों आपको बता दें, डिविलियर्स ने अपनी पारी में दो छक्के लगाए और चार चौके लगाए और डिविलियर्स आउट हुए दोस्तों इक्यावन रन पर रन आउट, वो भी अंतिम ओवर में। लेकिन दोस्तों आज बेंगलोर ने काफ़ी निराश किया। काफ़ी अच्छी शुरुआत देवदत्त पडिक्कल और एरोन फिंच ने दी थी, लेकिन Virat Kohli दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं कर सके और दोनों डिविलियर्स के साथ मिलकर रन रेट नहीं बढ़ा पाए। लेकिन डिविलियर्स ने अंतिम ओवर में लाज बचाते हुए एक अच्छे स्कोर तक Virat Kohli की टीम यानी कि RCB को पहुंचा दिया। रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की ये पारी काफ़ी शानदार रही और डिविलियर्स की बदौलत ही इतना स्कोर वो खड़ा कर पाए। तो दोस्तों डिविलियर्स शायद इसीलिए मिस्टर 360 डिग्री कहलाते हैं और इसीलिए वो सबसे शानदार बल्लेबाज कहलाते हैं। डिविलियर्स की धुआंधार पारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और सब्सक्राइब करें Khelo Khelo, ताकि दोस्तों आपको मिले यहाँ पर हर खबर सबसे पहले।